हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही आसान तरीके से बनने वाले सूजी के नाश्ते की रेसिपी। इसको हम बहुत ही आसान तरीके से बना के तैयार करेंगे, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और रेसिपी अच्छी लगे तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और भी ऐसी नई और आसान रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल Rajasthani Shuddh Rasoi को सब्सक्राइब ज़रूर करें। तो चलिए फिर शुरू करते हैं इस रेसिपी को बनाना। तो यहाँ मैंने लिया है एक कढ़ाई और उसमें मैं डालूँगी पानी। तो पानी है वो मैं इस कटोरी से नाप के ले रही हूँ। तो मैं यहाँ 3 कटोरी पानी डाल रही हूँ। तो माप के लिए आप कोई भी कप या कटोरी सेट कर लीजिए और पूरा माप है वो आप उससे ले लीजिए। तो अब हम इसमें डालेंगे 1 चम्मच जीरा और 1 चम्मच मैं इसमें डाल रही हूँ नमक, या आप स्वाद के अनुसार नमक डाल दीजिए। और 1 चम्मच ही मैं यहाँ डाल रही हूँ कूटी हुई लाल मिर्च। और इसको अब हम अच्छे से उबाल आने देंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, पानी में अच्छे से उबाल आ गया है। तो अब हम इसमें डालेंगे सूजी। सूजी मैंने यहाँ थोड़ा सा मिक्सी में चला के लिया है और जिस कटोरी से मैंने पानी लिया था उसी कटोरी से मैंने माप के यहाँ 1.5 कटोरी सूजी लिया है। आप जितना पानी ले रहे हो उसका आधा इसमें सूजी डालना है। अगर आपके पास बारीक वाला सूजी है तो आप उसका भी इस्तेमाल कर सकते हैं। मेरे पास मोटे वाला सूजी था तो मैंने इसको थोड़ा सा मिक्सी में चला के ले लिया है। अब हम इसको फटाफट से कर लेंगे मिक्स। तो इसमें थोड़ी थोड़ी ऐसा लग रहा है गुठलियाँ पड़ गई है, लेकिन ये मैनेज हो जाएगा। तो मैंने इसको अच्छे से इसके साथ इस तरीके से दबाते हुए इसको मिक्स कर लिया है। और इसमें अगर थोड़ी बहुत गुठलियाँ रह भी जाती है तो बाद में हम इसको हाथों से मसल के चिकना करेंगे। उस टाइम हम ये गुठलियाँ हैं उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो मैंने इस मिक्स को इस तरीके से चलाते हुए 2 मिनट पानी के साथ पकाया है और 2 मिनट में ये एक डो फॉर्म में आ गया है। तो इससे ज़्यादा हम इसको नहीं पकाएंगे, ये ठंडा होने के बाद और भी गाढ़ा होगा। तो अब मैं इसमें डाल रही हूँ 2 उबले हुए आलू। मैंने गैस की फ्लेम को बिल्कुल लो कर दिया है। मैंने यहाँ 2 मीडियम साइज़ के उबले हुए आलू लिए हैं, उसको मैंने थोड़ा सा कद्दूकस करके ले लिया है जिससे इसमें कोई बड़ा चंस ना रहे। तो अब हम इसको मिक्स कर लेते हैं। गैस की फ्लेम को मैंने बिल्कुल धीमा किया है कि धीमी फ्लेम पे हम आलू को अच्छे से सूजी के साथ मिक्स कर लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, बिल्कुल हमारा मिश्रण है वो एक डो फॉर्म में आ गया है। आप चाहे तो यहाँ 2 चम्मच ऑयल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, मैंने इसमें ऑयल नहीं डाला है। तो अब हम इसको ठंडा होने के लिए छोड़ देंगे। तो मैंने गैस को कर दिया है बंद और इसको मैंने थोड़ा ठंडा कर लिया है। और थोड़ा सा ठंडा होने के बाद मैं इसको निकाल रही हूँ एक परात में।
तो मैंने इसको एक परात में निकाल दिया है। ये अभी बिल्कुल ठंडा नहीं हुआ है, ऐसे टच कर रहे हैं तो गर्म लग रहा है। तो हल्के गर्म मिश्रण में हम डालेंगे 1 चम्मच पाव भाजी मसाला। अगर आपके पास पाव भाजी मसाला नहीं है तो आप इसकी जगह चाट मसाला या अमचूर पाउडर भी डाल सकते हैं। और यहाँ मैंने 2 चम्मच लिया है बारीक कटा हुआ हरा धनिया। और अब हम इसको कर लेंगे अच्छे से मिक्स। अगर आपके हाथों में ये मिश्रण है वो चिपक रहा है तो आप हाथों में थोड़ा सा तेल लगा लीजिए और तेल लगा के इसको हम अच्छे से मसलते हुए मिक्स करेंगे। तो मैं इसको इस तरीके से गूंद के अच्छे से चिकना करके ले रही हूँ, जिससे हमारा जो नाश्ता बना रहे हैं वो बिल्कुल अच्छे से बनेगा और बिल्कुल भी नहीं बिखरेगा। तो मैंने हाथों में तेल लगा के इसको इस तरीके से मसलते हुए इसका एक इस तरीके का डो लगा लिया है। ये जैसे जैसे ठंडा होता जाता है वैसे वैसे ये और भी ठीक हो जाता है। अगर आपको लगे कि हमारा मिश्रण है वो ज़्यादा गीला हो गया है तो आप इसमें 2 चम्मच पीसा हुआ सूजी या 2 चम्मच जितना मैदा डाल के इसको आप बैलेंस कर सकते हैं। तो मैंने इसका इस तरीके का एक स्मूथ आटा लगा के इसका तैयार कर लिया है। अब मैंने यहाँ एक पेपर लिया है, इसके ऊपर मैंने थोड़ा सा तेल लगा लिया है जिससे हमारा मिश्रण है वो चिपकेगा नहीं। और यहाँ मैंने थोड़ा सा मिश्रण लेके एक इसका स्मूथ बॉल जैसा बना लिया है और हाथों में मैंने थोड़ा सा तेल लगा के इसको इस तरीके से फैला लिया है। ये आसानी से फैल रहा है। आप चाहे तो बेलन में तेल लगा के उससे भी आप इसका एक रोटी जैसा बेल के तैयार करना है। तो मैंने यहाँ बेलन में थोड़ा सा तेल लगा के इस तरीके से मैंने इसको फैला लिया है और इसका एक मोटा रोटी जैसा बेल के तैयार करना है। ये हाथ से भी आसानी से फैल रहा था। आप चाहे तो हाथ से या बेलन से, जो आपको आसान लगे उस तरीके से आप इसका एक मोटा रोटी जैसा बना के तैयार करना है। मैं आपको दिखा देती हूँ। मैंने इसको इतना मोटा रखा है, इससे ज़्यादा मोटा मैंने नहीं रखा है। साइज़ आप अपने हिसाब से थोड़ा पतला या मोटा रख सकते हैं। अब मैंने यहाँ लिया है एक इस तरीके का ढक्कन और इससे हम इसका छोटे छोटे पीस है वो काट के तैयार करेंगे। आपके पास अगर कुकिंग कटर है तो आप उससे भी इस तरीके की ये टिक्कियाँ हैं वो बना के तैयार कर सकते हैं, या फिर आपके पास ऐसा ढक्कन नहीं है तो आप इसका स्क्वायर शेप में भी चाकू से काट के तैयार कर सकते हैं। तो मैंने इसी प्रकार ये छोटी छोटी टिक्कियाँ हैं वो बना के तैयार कर ली है। मैं आपको एक टिक्की है वो उठा के दिखा रही हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने इस तरीके की ये टिक्की है वो बना के तैयार कर ली है। अब हम साइड का जो भी एक्स्ट्रा आटा है उसको हम हटा के आटे के साथ मिक्स कर देंगे और इसका हम दूसरा रोटी बेल के तैयार कर लेंगे। अब हम इसके ऊपर लगाएंगे थोड़े से काले वाले तिल, जिससे ये हमारा नाश्ता है वो देखने में और भी सुंदर लगेगा। आप तिल की जगह कलौंजी भी लगा सकते हैं या फिर आप इसके बगैर भी बना सकते हैं। तो मैंने इसके ऊपर थोड़े से काले वाले तिल लगा दिए हैं और इस तरीके से हम हाथों से प्रेस करते हुए इसको अच्छे से आटे के अंदर सेट कर देंगे, जिसे हम फ्राई करेंगे तो ये निकलेगा नहीं।
तो ये देखिए फ्रेंड्स, मैंने यहाँ सभी टिक्कियाँ हैं वो इस तरीके से तिल लगा के तैयार कर ली है। तो अब हम इसको करेंगे फ्राई। तो फ्राई करने के लिए मैंने यहाँ ऑयल को पहले ही गर्म होने के लिए रख दिया था। ऑयल है वो हमारा बिल्कुल परफेक्ट गर्म हो गया है। मैं आपको एक पीस है वो डाल के दिखाती हूँ। तो ये देखिए फ्रेंड्स, इतना गर्म हमारा ऑयल है वो होना चाहिए। तो अब हम इसमें सभी हमारी टिक्कियाँ हैं जितनी एक बार में कढ़ाई में आएगी उतनी हम एक साथ डाल देंगे। ऑयल का परफेक्ट गर्म होना बहुत ज़रूरी है। अगर ज़्यादा गर्म हमारा ऑयल होगा तो ये टिक्कियाँ हैं वो जल जाएगी और अंदर से कच्ची रह जाएगी। अगर आप ठंडे में डालोगे तो ये बिखर सकती है। तो मीडियम गर्म हमारा तेल है वो होना चाहिए। तो अब हम इसको टच नहीं करेंगे, थोड़ी देर ये फ्राई हो जाएगा। उसके बाद हम हल्के हाथ से इसको इस तरीके से थोड़ा सा चला देंगे, जिससे ये आपस में चिपकेगी नहीं। बहुत ही स्वादिष्ट ये टिक्कियाँ हैं वो बनके तैयार होती है। बच्चे तो इसे बहुत ही शौक से खाते हैं और बहुत टेस्टी ये बनके तैयार होती है। तो मैंने इसको थोड़ा सा चला दिया है और ये देखिए कैसे फूल के ये तेल के ऊपर आ गई है। इसको हम इस तरीके से चलाते हुए दोनों साइड से इस तरीके का कलर आने तक हम इसको फ्राई कर लेंगे। और ये देखिए कैसे फूल के हमारी टिक्कियाँ हैं वो तैयार हुई है। तो अब हम इसको निकाल लेंगे। तो ये देखिए फ्रेंड्स, कितना अच्छा हमारा क्रिस्पी नाश्ता है सूजी का वो बनके तैयार हुआ है। बहुत ही आसानी से ये नाश्ता है वो बनके तैयार हो जाता है। तो इसको हम निकाल लेते हैं एक प्लेट में और इसी प्रकार हम बाकी बचा हुआ हमारा नाश्ता है वो भी फ्राई करके ले लेंगे। इसको मैंने बहुत ही आसान तरीके से बनाना बताया फ्रेंड्स, तो आप एक बार इस रेसिपी को बना के ज़रूर ट्राई करें। तो मैंने इसी प्रकार सभी नाश्ते को बना के तैयार कर लिया है। बहुत ही स्वादिष्ट और क्रिस्पी हमारा नाश्ता बन के तैयार हुआ है। आप देख सकते हैं, मैं आपको एक पीस तोड़ के दिखा रही हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, बहुत ही आसानी से और बहुत ही स्वादिष्ट हमारा नाश्ता है वो बन के तैयार हुआ है। आप इसे किसी भी चटनी या सॉस के साथ खा सकते हैं। तो मैं आपको एक पीस और दबा के दिखाती हूँ। ये देखिए फ्रेंड्स, कितना क्रिस्पी हमारा फुला फुला ये नाश्ता है वो बन के तैयार हुआ है। तो आप भी एक बार इस तरीके से ये रेसिपी है वो बना के ज़रूर ट्राई करें और आपको मेरी रेसिपी कैसी लगी कमेंट्स करके ज़रूर बताएं। अगर आपको मेरी रेसिपी थोड़ी सी भी पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरे वीडियो को लाइक करें और भी ऐसी नई और आसान रेसिपी देखने के लिए मेरे चैनल Rajasthani Shuddh Rasoi को सब्सक्राइब ज़रूर करें। चलिए फिर मिलते हैं एक ऐसी नई और आसान रेसिपी के साथ। तब तक के लिए bye bye and take care.